ये शॉर्ट हो जाता है। तो इससे क्या होता है, जैसे ही आप इसकी स्विचिंग कराने के लिए कनेक्ट करते हैं यूएसबी आईसी के अंदर, यूएसबी आईसी को चलाने के लिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट होते हैं और यहाँ से जो हमारा बैटरी का प्लस आता है डायरेक्ट या बीपीएच पावर लाइन, हमारी आईडी की लाइन है, डेटा से लाइन अब हमारी इस तरीके से इसके अंदर जाती है। तो आपका देखिए दोस्तों, आप सभी का फिर से हमारे एक नए वीडियो पर स्वागत है। आज फिर आपके लिए एक नई जानकारी लेके आया हूँ मैं। बहुत सारे भाइयों को नहीं पता, कंफ्यूज रहते हैं छोटी छोटी बातों के लिए। तो उससे पहले मैं हर वीडियो में बताता हूँ। देखो, हमारा ऑनलाइन का फीस तीन हज़ार रुपये है, ऑनलाइन का फीस तीन हज़ार है, जो कि होली के बाद बारह तारीख से क्लास स्टार्ट हो रही है, उसकी बुकिंग चल रही है। आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप अपना बुकिंग करा सकते हैं। तीन हज़ार रुपये में आपको रिपेयरिंग हार्डवेयर सॉफ्टवेयर पूरा बेसिक से एडवांस तक कोर्स सीखने को मिलेगा। बारह तारीख से क्लास स्टार्ट है। दूसरी बात क्या है कि हमारे पास में मार्च के महीने में होली के बाद जो हमारी ऑफलाइन की क्लास है बारह मार्च से ऑफलाइन, उसमें कोई जगह खाली नहीं है, तो ऑफलाइन में हम आपका एडमिशन नहीं ले सकते। अप्रैल मई की बुकिंग चालू है, अप्रैल में कुछ सीटें खाली हैं, आप आना चाहते हैं तो अप्रैल में अपना बुकिंग करा सकते हैं। मार्च में हमारे पास कोई जगह खाली नहीं है। हर महीने की बारह तारीख से हमारी क्लास ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों स्टार्ट होती हैं। आप ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो होली के बाद बारह तारीख के बैच में आप ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका फीस तीन हज़ार रुपये है, ठीक है। और आज हम एक नया टॉपिक लेके आए, आपको समझाएंगे आज के वीडियो में अच्छे से, प्रॉपर नॉलेज आपको हम आज इस वीडियो में देंगे। देखिए ये क्या है हमारा, ये चार्जिंग जैक है। जो हमारा चार्जिंग जैक है, ये हमारा चार्जिंग जैक है। ये तो सबको पता ही है कि ये क्या है हमारा चार्जिंग का जैक, जहाँ पे आप केबल लगाते हैं। इससे काम क्या क्या होते हैं, देखिए इससे काम होते हैं चार्जिंग करना। तो आज हम चार्जिंग के बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन चार्जिंग जैक के अंदर और भी लाइनें होती हैं, उनके बारे में आपको समझाएंगे अच्छे से। तो आपको स्मेटिक की नॉलेज आती है तो आप स्मेटिक से भी इन चीज़ों को क्लियर कर सकते हैं, आपको आना चाहिए। और हमारा वीडियो बनाने का मतलब है कि आपको प्रॉपर नॉलेज मिलनी चाहिए अच्छे से। वीडियो आप किस लिए देखते हैं, चैनल को सब्सक्राइब किस लिए करते हैं, जिससे कि आपको कोई चीज़ छूटती है या अधूरी है काम करने में या सीखने में, वो आपकी पूरी हो जानी चाहिए। तो ये चार्जिंग जैक है, इसके अंदर क्या होता है, हमारा एक प्लस पॉइंट होता है। क्या होता है, एक इसके अंदर प्लस होता है और एक इसके अंदर ग्राउंड होता है। एक होती है हमारी डेटा माइनस, एक होती है हमारी डेटा प्लस। ये डेटा माइनस प्लस आगे पीछे हो सकते हैं, हर फोन के अंदर ये फिक्स नहीं होते, ये आगे पीछे लाइनिंग हो सकती है। इसके बाद एक लाइन रहती है हमारी आईडी की, पहले एनसी की होती थी, अभी आईडी की होने लगी है।
अब इनका काम क्या होता है, देखिए जो प्लस पॉइंट है ये सप्लाई पहुंचाता है पाँच वोल्टेज, जहाँ तक पाँच चाहिए वहाँ तक पहुंचाएगा। जो डाटा प्लस माइनस है और आईडी की लाइन है, डाटा प्लस माइनस का काम होता है जब आप फ़ोन को फ्लैश करते हैं, अनलॉक करते हैं, फोटो वीडियो ट्रांसफ़र करते हैं, तो ट्रांसफ़र से क्या आपकी समझ में आया, ट्रांसफ़र इनपुट और आउटपुट डेटा, कोई भी डेटा होता है उसको input output data plus minus की लाइनें करती हैं। प्लस एक आईडी की लाइन है इसके अंदर, आईडी की लाइन क्या काम करती है, आईडी की लाइन जो होती है हमारी, जैसे हम फ़ोन को इसके अंदर कनेक्ट करते हैं तो इन्फॉर्मेशन देती है कि हमारा डिवाइस कनेक्टेड हुआ। इसका काम है डिवाइस कनेक्ट करना, इसका काम है पाँच वोल्ट, जहाँ तक पाँच वोल्ट आपको चाहिए वहाँ तक मिलेगा। इनका काम है डेटा ट्रांसफर। तो ये सारी लाइन आपकी ठीक होनी चाहिए जब भी आप pin pattern F R P unlocking कर सकते हैं। ये लाइन जाती है और आती कहाँ से है, तो इसके लिए थोड़ा सा सर्किट समझना है पहले आपको। इसके लिए क्या करना है, पहले मैं आपको एक सर्किट समझा देता हूँ यहाँ पर बना के। जैसे हमारा एक चार्जिंग जैक है, इस जैक के अंदर पाँच पॉइंट थे, इसके अंदर ये वाला पॉइंट हमारा ग्राउंड हुआ, ये हमारा पाँच वोल्ट की लाइन है। इसके बाद ये लाइन हमारी डेटा माइनस, डेटा माइनस, ये वाली जो लाइन हमारी डेटा प्लस, ये आगे पीछे हो सकते हैं, कोई फिक्स नहीं होता, फिर बता रहे हैं। ये लाइन होती है हमारी आईडी की। अभी आती कहाँ से हैं, जाती कहाँ है, आप मदरबोर्ड पे चेक करेंगे तो जो मैं बता रहा हूँ यही चीज़ आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी। हमारे फ़ोन के अंदर एक होती है पीएमआईसी, पावर मैनेजमेंट जो आईसी होती है। देखिए ये लाइन जो हमारी पाँच वोल्ट की है कहाँ जाती है, ये लाइन हमारी जाती है चार्जिंग आईसी के अंदर। यहाँ से कुछ कंपोनेंट होते हैं वो आपको पता ही रहता है कि सीरीज पैरेलल के इसके अंदर मिलते हैं। अब जो डेटा प्लस माइनस की जो लाइन है हमारी, ये लाइन जो हमारी जाती है यहाँ से पीएमआईसी के लिए, यहाँ से पीएमआईसी के लिए, यहाँ से पीएमआईसी के लिए। ये लाइन कहाँ जाती है हमारी पावर आईसी के लिए। लेकिन हर फोन के अंदर पावर आईसी के अंदर ये लाइन नहीं जाती, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। ये लो, ये जो लाइन हमारी इसके अंदर किसी किसी फ़ोन के अंदर पावर आईसी के अंदर जाती है। अब इसके अंदर जो आपको कंपोनेंट मिलेंगे, इसके अंदर जो कंपोनेंट मिलेंगे वो किस तरीके से मिलेंगे, देखिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट हमारे इस तरीके से होते हैं, कुछ कंपोनेंट इस तरीके से दो लाइनों से कनेक्टेड होते हैं। ऐसे ही इसके अंदर मिलेगा, एक कंपोनेंट हमारा ऐसे है, दूसरा कंपोनेंट हमारा इस तरीके से है। ऐसे ही डेटा प्लस की लाइन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब इनका मतलब क्या होता है, देखिए मान लो हमारा एक कंपोनेंट है, कोई भी ऊपर वाले में समझ लेते हैं आईडी की लाइन के अंदर ये कंपोनेंट हमारा ब्रेक हुआ, टूटा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका जी आर जीरो. इस पॉइंट पर क्या हो जाएगा, जी आर जीरो हो जाएगा, जो कि इंफॉर्मेशन जो मिलती है, जो डिवाइस हमारी आइडेंटिफाई करती है वो ख़त्म हो जाएगी। तो आपका कोम नहीं बनेगा, डाटा ट्रांसफ़र नहीं होगा एक लाइन ख़राब होने से। यहाँ पे क्या हो जाएगा, जी आर हमारा जीरो जीरो। अब आपको ये लाइन ट्रेस करके देखना है कहाँ से ख़राब है। दूसरी चीज़ क्या है, मान लो ये कंपोनेंट हमारा ओके है, अब इसके अंदर ये शॉर्ट हो जाता है, तो इससे क्या होता है, जैसे ही आप इसकी स्विचिंग कराने के लिए कनेक्ट करते हैं तो ये लाइन ऑटोमेटिक अपने आप वर्क करने लग जाती है। कभी कनेक्ट होगी, कभी डिस्कनेक्ट होगी, कभी कनेक्ट, कभी डिस्कनेक्ट। इसके बाद ऐसे इसकी लाइन की जगह हमारा इसके अंदर डेटा प्लस के अंदर कंपोनेंट शॉर्ट हो गया, तो इसके अंदर क्या होगा, जो हम स्विचिंग कराते हैं वो स्विचिंग ऑटोमेटिक अपने आप होने लगेगी। तो इसमें एरर क्या मिलते हैं, यूएसबी नॉट रिकॉग्नाइज। इसके अंदर एरर क्या देखने को मिलेगा आपको, यूएसबी नॉट रिकॉग्नाइज कि यूएसबी डिटेक्ट नहीं हो रही। तो ये केबल में भी दिक्कत हो सकती है, चार्जिंग जैक में भी हो सकती है, लाइन के अंदर भी हो सकती है, आईसी के अंदर से भी शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। दूसरी चीज़, अब मान लो हमारा जो पीएमआईसी है, अब हमारा इसमें पीएमआईसी नहीं है, ये लाइनें हमारी किसी किसी फ़ोन के अंदर पीएमआईसी में नहीं जाती, ये जो लाइनें रहती हैं हमारी किसी किसी के अंदर पीएम में नहीं जाती हैं, ये जाती हैं हमारी सीपीयू के अंदर। इस तरीके से जो हमारा सीपीयू है इसके अंदर ये लाइनें हमारी जाती हैं। तो पावर आईसी में भी जाती हैं, सीपीयू में भी जाती हैं, हर फ़ोन के अंदर पीएमआईसी के अंदर नहीं जाती, हर फ़ोन के अंदर सीपीयू में नहीं जाती है। दो तरीके मैंने आपको बताए, तीसरा और मैं बता देता हूँ। देखिए किसी किसी फ़ोन के अंदर क्या होता है, जैसे अभी आईसी है, एक आईसी होती है हमारे किसी फ़ोन के अंदर यूएसबी, शायद ये बात आपको नहीं पता होगा, ना ही किसी ने बताया होगा, एक फ़ोन के अंदर मिलता है यूएसबी आईसी, इस आईसी का सर्किट रहता है। अब एक आईसी है तो data plus minus ID client किसमें पहुंचा, इस आईसी के अंदर, यूएसबी आईसी के अंदर। यूएसबी आईसी को चलाने के लिए यहाँ पे कुछ कंपोनेंट होते हैं और यहाँ से जो हमारा बैटरी का प्लस आता है डायरेक्ट या बीपीएच पावर लाइन, ये दो लाइनें आती इस आईसी को ऑन करने के लिए, लेकिन यहाँ से डायरेक्ट काम नहीं करता। ये कैसे काम करेगा, इस आईसी में इनपुट हुआ, अब आउटपुट के लिए यहीं से ही ये लाइनें जो डाटा प्लस माइनस की होती हैं, आईडी की, डेटा प्लस डेटा माइनस, जैसे हमारी आईडी की लाइन है, डेटा प्लस है, डेटा माइनस है। अब ये जो लाइन है हमारी, इसके अंदर क्या होगा यहाँ पे, अब ये लाइन यहाँ से निकल के जाएंगी कहाँ पे, किसी में सीपीयू में, किसी के अंदर पीएमआईसी के अंदर। यहाँ से ये लाइन अब हमारी इस तरीके से इसके अंदर जाती है। तो आप कहाँ तक का ठीक कर पाएंगे, कहाँ तक का नहीं कर पाएंगे, वो इस वीडियो में मैंने पूरी जानकारी आपको बताई। अब जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखें ये क्या है, हमारा सीपीयू है। अब इसमें जो लाइनिंग है हमारी, जो लाइनिंग है इसके अंदर क्या देखिए आईडी की लाइन, किसी फ़ोन के अंदर ये लाइन इसके अंदर जाएंगी, किसी के अंदर इस तरीके से। और चार्जिंग की पाँच वोल्ट की लाइन तो हमारी चार्जिंग आईसी में जाती है, चार्जिंग आईसी के अंदर इस तरीके से। अब किसी किसी के अंदर जब ये लाइन इसमें नहीं जाती है तो कहाँ जाती है, ये लाइन मान लो इसके अंदर नहीं जाती है तो ये लाइन हमारी यहाँ से सीपीयू के अंदर इन होती है इस तरीके से। तो ये प्रॉब्लम आपको कहाँ से मिलेगी, किस जगह से मिलेगी, तो ये चीज़ मैंने आज के वीडियो में आपको बताया। बात तो छोटी सी है, पर जब आप फंस जाते हैं, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपके लिए बहुत बड़ा रूप ये ले लेती है। तो मेरा कोशिश है कि तीन स्टेप मैंने आपको बताए, पावर आईसी, सीपीयू और एक यूएसबी आईसी। इन तीनों चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए, ट्रेसिंग आनी चाहिए, स्मेटिक आना चाहिए, तभी आप इन चीज़ों को रिपेयर कर सकते हैं। दूसरी बात मैं फिर आपको बता देता हूँ, बारह तारीख से होली के बाद हमारा ऑनलाइन का बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसकी सीटें बुक हो चुकी हैं, कुछ सीटें इसमें हमारी खाली हैं। आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन के लिए अपना बुकिंग करा सकते हैं। मार्च में ऑफलाइन के लिए हमारे पास कोई जगह खाली नहीं है। अप्रैल मई की बुकिंग चल रही है, अप्रैल में हमारे पास कुछ सीटें खाली हैं, मई की चल रही है, अप्रैल में कुछ सीटें खाली हैं। आप आना चाहते हैं ऑफलाइन के लिए अपना रजिस्ट्रेशन बुकिंग करा सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।